Hello guys, welcome to my channel ChArTiST ArTiST. 24 April market holding upper level. <clears throat> देखते हैं आगे क्या होता है। Welcome to my videos guys. <clears throat> Read the disclaimer. Global sentiment neutral हुए हैं, uh, <clears throat> क्योंकि यूएस मार्केट बेरिश है और यूरोपियन मार्केट बुलिश हुए हैं, वेरी बुलिश में भी है, तो ये न्यूट्रल फॉर्म में है। देखते हैं कल क्या होता है। अपना, अपना मार्केट मिक्स यूज में है, ना तो बुलिश है ना तो बेरिश है। करेंसीज देखोगे गाइस तो डॉलर इंडेक्स थोड़ा कम हुआ है, यूएसडी आईएनआर, यूएसडी कम हुआ है, इंडियन रुपी स्ट्रांग हुआ है, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड यूरो <clears throat> दोनों हल्के से स्ट्रांग हुए हैं, तो मिक्स यूज है। कमोडिटीज़ में देखोगे तो गोल्ड में करेक्शन है और क्रूड ऑयल में भी करेक्शन है। F I D activity, D I ने नेट बाई किया है 2918 करोड़ का और एफ आई आई ने सेलिंग किया है 3044 करोड़ का। माई व्यूज में है F I selling and D I buying. Nifty50 closing above dragon fly doji बाईस तीन सौ छब्बीस एक इंपॉर्टेंट लेवल है। बैंक निफ्टी मैंने बोला था हैमर का हेड सिक्योर होना चाहिए, रहना चाहिए तो ही मार्केट होल्ड करेगा, तो वो आज उसने तो होल्ड किया है, अगर नीचे नहीं जाना चाहिए मार्केट इसके। Today's technical concept ascending triangle में नेक्स्ट स्लाइड में दिखा देता हूँ गाइस, थोड़ा चेंजेस किया हुआ है। H D F C bank 1480 के ऊपर बुलिश है और गिफ्ट निफ्टी बाईस तीन सौ छियासी पे चल रहा था, अभी 420 पे पहुंच गया है गाइस। देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी का एक असेंडिंग ट्रायंगल बना के रखा हुआ है, तो थोड़ा टाइम है अभी इसको, बट निकल जाएगा ऊपर तो बहुत बड़ा बुलिश मूव देगा। Nifty50 and Banknifty holding upper level, opening उसका बुलिश के साइड हुआ तब से ऊपर है। क्रूड ऑयल नीचे डाउन इसलिए मा-, इंडियन मार्केट बुलिश है और माई व्यू इधर साइड तो बारह सौ पॉइंट तो दे ही दिया है। और H D F C bank मैंने ऐड किया है ये ग्राफ में आज इस चार्टिंग में, आप देख सकते हो एक 1555 का जो रेजिस्टेंस है वहाँ से मार्केट दो बार नीचे आ गया है और 1460 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है, उसको अगर सस्टेन नहीं करता है मार्केट तो मार्केट नीचे जा सकता है। Nifty50 के इंट्राडे लेवल से वो सिमिलर है क्योंकि मार्केट में कोई चेंजेस आया नहीं है तो सेम रहेगा। स्विंग तो अपना वैसे ही चल रहा है। बैंक निफ्टी के इंट्राडे लेवल्स वो भी सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। आपको अगर नोट करना है तो कर लीजिए अगर कोई पहली बार वीडियो देख रहा है, अदरवाइज वो कल का वीडियो देख सकता है जिसमें ये सभी लेवल है। स्विंग ट्रेड 47,000 वाला चल रहा है। <clears throat> और गाइस मेरा मोटो है कि मैं 5% इम्प्रूवमेंट चाहता हूँ, अ, जो रिटेल ट्रेडर जो लॉस करते हैं उसके अंदर हम, अ, चाहते हैं कि 5% कुछ लोग ऐसे हो जो लॉस कम करें, ये तो नहीं बोल सकते लॉस ख़त्म कर दे, बट, अ, रिटेल ट्रेडर का लॉस कम हो।
तो चलते हैं चार्ट के ऊपर, लेवल्स ऑन चार्ट। ये बैंक निफ्टी का चार्ट है गाइस, आप देख सकते हो एक मॉर्निंग स्टार बना के मार्केट होल्ड कर रहा है। अभी थोड़ा स्मॉल टाइम फ्रेम पे स्लो एंड स्टेडी जाते हैं। वीकली मार्केट अभी एक <clears throat> सपोर्ट के ऊपर है, इसको मैं सपोर्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ जस्ट आपको दिखाने के लिए। ओके, फोर्टी सेवन एट फिफ्टी एक सपोर्ट है, उसके ऊपर डेली कैंडल में दिखा देता हूँ गाइस मैं। डेली कैंडल में देखो तो मैं, मैंने कल बोला था कि forty seven nine twenty four के नीचे मार्केट नहीं जाना चाहिए, तो मार्केट आज नहीं गया वहाँ पे। एक बार ट्राई ज़रूर किया था बट आप उसके बाद इमीडिएटली बाइंग हुआ था, तो <clears throat> मार्केट अभी भी ऊपर की साइड है, तो हो सकता है एक और दिन निकाल दे ऐसे ही। और ये ऊपर का जो लेवल है अपना फोर्टी, मैं एग्जैक्ट बता देता हूँ गाइस, फोर्टी एट फोर सिक्सटी का, अगर वहाँ से वापस नीचे आता है तो तीसरा दिन भी ऐसा ही कर सकता है मार्केट, और फिर चौथे दिन शायद वो मूवमेंट दे। एक मीडियम लेवल बता देता हूँ, forty seven two eighty two है, और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है forty six five sixty four, जो यहाँ जहाँ पे डबल बॉटम बना के मार्केट निकला था, तो इसलिए बुलिश हो सकता है मार्केट, बुलिश साइड ही जा सकता है, इसका रीज़न है। मैं एक ब्लैक लाइन ड्रॉ करना अभी गाइस दिखाने के लिए आपको, ये उसको थोड़ा घट गाढ़ा कर देता हूँ। ये देखो forty six five sixty eight, ये डबल बॉटम का लेवल है। वहाँ से मार्केट एक बार ऊपर चला गया, वापस नीचे आया, वापस दूसरी बार चला गया, नीचे आया, और अब ये अगर ये ब्रेक करेगा लेवल फोर्टी एट थाउजेंड का <clears throat> तो उसको एक बड़ा मूव देना है। तो यहाँ पे ये सेटलमेंट डेज चल रहा है गाइस, जहाँ पे जो बायर इधर तक उठा के लेके आया है उसका वो सेटलमेंट कर रहा है, ना तो मार्केट को नीचे जाने नहीं दे रहा है और प्रॉफिट बुकिंग भी कर रहा है। तो एक पोजीशन बनती जा रही है, हो सकता है एक साथ में फिर पोजीशन बनेगी और एक साथ मार्केट मूव कर देगा ऊपर की साइड। तो पेशेंस रखिएगा इस, अगर आपके पास पोजीशन है और आपको अगर आपके पास कुछ दो वीक की एक्सपायरी है तो आप होल्ड कीजिए, यहाँ पे एक बार देख सकते हैं, और forty seven two eighty two तक भी मार्केट में होल्ड करा जा सकता है, उसके बाद मार्केट किसी और डायरेक्शन में जाएगा। वन आवर में दिखा देता हूँ, देखो ये जो हेड है वो 924 पे है, उसके ऊपर है मार्केट, <clears throat> उसके नीचे नहीं जाना चाहिए। उसके नीचे जाएगा तो फिर ये 300 पॉइंट का एक करेक्शन देगा, तो वो इंट्राडे कर सकते हो, उसके अंदर स्कैल्पिंग कर सकते हो, बट जनरली मैं ये सब प्रीफर नहीं करता हूँ, इसलिए मैं आपको दो वीक तीन वीक वाली स्विंग ट्रेड ही देता हूँ गाइस, कि जिसमें अपना अच्छा पैसा बने। ठीक है, ये यहाँ तक भी आ सकता है, तो इसके लिए कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं, यहाँ पे तक आ सकता है फोर्टी सेवन सिक्स हंड्रेड। अगर यहाँ से भी आप करते हो तो सात सौ पॉइंट है, अच्छा खासा प्रॉफिट रहेगा, बट आपको उसके लिए थोड़ा हंड्रेड पॉइंट दूर का एक लेना पड़ेगा, या तो एटीएम लेना पड़ेगा, या आप आईटीएम पे भी जा सकते हो।
<clears throat> पुट, अदरवाइज कॉल के साइड ले ही सकते हो। कॉल ऑलरेडी एक बार हाथ से निकल गया है कॉल, तो मार्केट मौका दे रहा है, प्रीमियम डीके करवा रहा है, तो देखते हैं कल क्या होता है। अगर नीचे आता है आने दीजिए, एक्सपायरी हो, हो दो ढाई बजे के बाद अगर रिवर्स करता है मार्केट तो आप एक जीरो टू हीरो ट्रेड भी ले सकते हो गाइस। ठीक है, अब हम निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी अगर देखोगे तो वो भी एक स्मूथ चार्ट है गाइस। ये ड्रैगन फ्लाई डोजी के ऊपर मार्केट आराम से होल्ड किया हुआ है। <clears throat> ये भले ही रेड कैंडल है बट अभी भी ये मार्केट बुलिश है। ये जो है ना, ये ड्रैगन फ्लाई डोजी है, तो ये जब तक ये है ये मार्केट बुलिश है। इसका हाफ ट्रेड भी मतलब हाफ भी आ जाए मार्केट, अगर यहाँ पे एक जो है बाईस तीन सौ का, इसका आधे तक भी आ जाए तब तक मार्केट बुलिश ही रहेगा। हाँ, जब अगर ये इसके नीचे चालू करेगा ये ड्रैगन फ्लाई डोजी की टेल के नीचे तो ही वो नेगेटिव होगा। तो ये इधर कंसोलिडेट कर सकता है मार्केट, उसके बाद ऊपर जाएगा। ये सेटलमेंट हो रहा है यहाँ पे गाइस, सब सेटलमेंट हो जाएगा जब बायर का, फिर वो ऊपर लेके जाएगा। ठीक है, एक वन आवर में एक बार देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ से ब्रेकआउट लिया है तीन सौ चौंतीस पे, तो तीन सौ चौंतीस आते ही मार्केट में वापस बाइंग आ जाएगा। वो हो सकता है वो तीन सौ चौंतीस से लेके पाँच सौ तीन का एक आपको स्कैल्पिंग ट्रेड मिल जाएगा। ठीक है भाई, वेट कीजिए, अगर वहाँ आता है मार्केट तीन सौ चौंतीस मतलब तीन सौ पाँच, तीन सौ, तीन सौ पे या तीन सौ चौंतीस पे आप रिस्क ले सकते हो गाइस। अगर जल्दी लेना है तो तीन सौ चौंतीस पे ले लीजिए, वहीं तो वहीं पे आप तीन सौ पचास का कॉल पुट एक बार ले सकते हो, है ना। वहाँ से अगर मार्केट नीचे आता है तो वेट कीजिए, वो वहाँ से बाउंस कर ले वापस तो फिर मार्केट ऊपर निकल जाएगा। ठीक है, आपको एक बार एच डी एफ सी दिखा देता हूँ, मैंने ऐड किया हुआ है तो आज। <clears throat> एच डी एफ सी के लिए गाइस मंथली व्यू में जाना पड़ेगा अपने को। अगर आप मंथली व्यू देखोगे तो एक रेजिस्टेंस है सत्रह सौ बाईस का और सपोर्ट है तेरह सौ दो, तेरह सौ दो का। और यहाँ पे जो ब्रेकआउट लिया था ये लेवल है, थोड़ा ऊपर है, थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ गाइस। पंद्रह सौ वन फाइव फाइव नाइन पे एक रेजिस्टेंस है, five seven five eight five nine ये रेजिस्टेंस है, वहाँ से मार्केट अभी रेजिस्ट कर रहा है। ये रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि ये जो ग्रीन कैंडल है वो रेड में कन्वर्ट हो जाए। जब तक ये ग्रीन है तब तक हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, मार्केट बुलिश <clears throat> मतलब H D F C bank ऊपर की तरफ ही जाएगा और H D F C bank ऊपर जाएगा मतलब बैंक निफ्टी को भी वो ऊपर लेके जाएगा। ठीक है गाइस, तो आज के लिए इतना ही था। अगर आपको मेरा ये वीडियोस एनालिसिस अच्छा लग रहा हो guys, please like share and share करिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बाकी रिटेल ट्रेडरों को भी भेजिए जिससे मेरा रीच बढ़े। ओके, धन्यवाद, थैंक यू।